तो गाइस रात के साड़े 11 हो चुका है और अडीक अडीके हमारे आंत्रे चूँचूग तालरी आमागरी आए मुरूबाई लारा रे यह हमारे महंदी के आर्टिस्ट इच्छाती है टिकार आत्रो पापो कटू और यहां पर हमारी लगबग महंदी भी कंप्लेट हो चुका है बस हो गई मैंने कला यहां से नहीं दूबई से जिखाए मैं अच्छे तभी सकल आरी दूबई की एस यह पुना में डेस्ट आल फियल दे रहा है कि दोफ ठुत एना जो अमरीका यह अमरीका नाम नहीं चुपाजी दोनफ टुक है उनके वह कंद में टूनाबंट रप इनकी सादी में मैंने महंदी लगे तो पुद गे तो गाइस, फाइनली मेरे हाथ का पापा कड़ चुका है और आप कोमेंट में बताना कि मावाजी की का लाखा या आपको कैसी लगी और कोमेंट करें, चैनल सक्राइब करें यह मैंदी बनाई थी मैंने कैसे आप सब लोग उम्मीत करती हूँ, बहुत अच्छे होंगे तो अभी बज़रे सामके 5 और आज का दिन थोड़ा सा स्पेशली है क्योंकि आज आप सबको पता है कि आज है करवाचोत और यह रही मेरी करवाचोत की मेंदी एक हाथ में मैंने खुद लगाई थी और एक हाथ में मेंदी लगाई थी मामा जीने कीडिया ममा कोड़ा केंट काएंगा ही मांड जोड़ा है और करवाचोतरो दिन इरवाचते 20 पेशल है उसके बाद आपसे मिलते हैं अभी मैं कड़ी हूं फीचे की गली में जहां चार और कप्ड़ यह कप्ड़े दिक रहे हैं क्योंकि घर में बच्चे थोड़ा सा सोर कर रहे हैं तो चलो अभी सबसे पहले घर में चलते हैं मामी जी आन पर बना रहा है खाना खाने की तैयारी कर रहा है तो चलो पहले चलते हैं बाजार पुजा के लिए पुजा का सामान लाने उसके पाद वाफिस आके तैयार होते हैं लेट जिखले के लेटिया होते हैं यह मार बाड यहां है नी। बुनना में देश थाल फिल देरा भया है अटी बुण टोक्रेट लेगा हो महीं दोड़े पड़िया है करवा चोट का सारा सामान आ गया और अब भी हम होते हैं तैयार तू फाइनली मैं हो चुकी हूँ तैयार और यह रा मेरा आज का लुक कैसी लगी हुझे कोमेंट में बताना जरूर और साथ बजे पुजा का मौरत हैं मामी जी कर रहे हैं पुजा की तैयारी चलो पहले कता सुनते हैं विनाइक जी को बताना जरूर जाएं विनाया जाएक लेजर निकोन हुझे का मौरत हैं जाएक लेजर निकोन ममी मनना करियो है अन्यों मैं वोली बढ़न देका हैं तैया नि मा तो ठोप फूजा काई चड़नों बेंदी हुँँ आरू कर दोड़नों जर्वार्वार्वति पिता महादेवा जीनर की आज रखो संभू सुतेवारी कामना को पूरा करो जगे बलियारी जय गणेस जय गणेस जय गणेस रेवा माता जांकी पारवति पिता महादेवा तो कता हो चुकी है लेकिन चाहां निकलने मामी टाइम है तो मैं और मामी जी थोड़ा सा खाना बना रहे थोड़ा सा नहीं पूरा खाना बना रहे हैं यहां पे लग रहा है पूरी के लिए आटा और यह बन गई खीर और इसमें है सबजी नई कपड़ा में खाना बनाने का यह तरीका होता है जुगार बनती मेरी दीदी पूरी बेल रही है और मेरी मम्मी पूरी शेकरी है यह लो खेनी चाली तो अभी बचुका है रात के नो और चांद आ चुका है तो मैं और मामी जी जा रहे हैं सामने वाली बिल्डिंग की टेरिस पर चांद देखने के लिए साडी में जलना इतना मुस्किल होता है मुझे आज पता चला है हम वेलकम करते हूंका वेलकम थैंक्यों सो मच यह वेलकम का यह तर्षा हो यह वेलकम का यह तेरे पुने का चंदर मा पूरा है अब इतक चान तो दिखाने लेकिन उपर से इतना खूबसूरत नजारा जरूर दिख रहा है लार लादा गंटा उन चतमात खड़ा लेकिन हाल तक चान नड़ो नड़ो नहीं है वाई क्योंकि बाद लाद बज़ों मोसम खराब हो गयो और गाउंरे माई ने तो साड़ी आट बजी चान दीखियो और अब अटे तो दस बजी है लेकिन हाल चान ने दीखियो आट दो आट हो यहां ता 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 मरी चोईस घंटा था कादीश वामी जी बाचिवाच आखिगा अट बचांट है पेल कतां करवा चांड बेलियो मैं अठी किसी जिगां इस दिगी जिगां पादीगा मिलें मैं इंजन हमे अधी मिल जाई विचारी ने सुबह से कुछ नहीं खाया किते सुन्दर लग रहे हैं आज मेरे दीदी था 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 देखो उन्होंने किती सुन्दर महंदी निकाले दिखाए दीदी आपके महंदी हाँ यह लोग देखो यह रहा मेरे जीजु का फर्स्ट लेटर और यह रहा उनका नाम आज मेरे पापा ने निकाली रह उनका लेकिन बाद में पापा ने निकाली और पीछे नहीं निकाली मैन और भाई आपी लटकी इस गया है यूराज का फटीलर बोल गया किन दे के रहे रहे तो गई स्राइट के साड़े ग्यार हो चुके हैं और अडी कड़ी के हमारे आंत्रे चुओं चुओं तो फाइनली रात के बारा बचे पूजा पूरी हो चुकी है और अभी लग रही है बहुत चोरदार भूख तो चलो सीधा चलते हैं गर और खाते हैं खाना बोल्दा पानो